Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 27 करेंगे, जो कि class6 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। ये worksheet 29 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet practical geometry. Introduction. Dear student, I am sure you have seen geometry box. Let us learn about the geometry box tools and how to use them. तो आज बेटा हम ज्योमेट्री बॉक्स के अंदर जो टूल्स होते हैं प्रैक्टिकल ज्योमेट्री, उसके टूल्स के बारे में जानेंगे, उनके नेम जानेंगे और उनके यूजेज जानेंगे। तो आइए करते हैं आज की वर्कशीट स्टार्ट। तो देखिए सबसे पहले फिगर, ये आपने ज़रूर देखा होगा, जिसे हम कॉमन लैंग्वेज में क्या कहते हैं, स्केल कहते हैं। तो इसको क्या, इसका नाम क्या है, रूलर। इसे क्या कहा जाता है, रूलर। अब यूजेस देखते हैं बेटा क्या है। There are sign in centimetre on one side of the ruler and the inches on the other side. We use ruler to draw a line segment and measure its length. देखो बेटा यहाँ पे एक तरफ आपको यहाँ पे सेंटीमीटर्स दिए जाते हैं, देखो यहाँ पे आपके सेंटीमीटर्स दिए गए हैं और दूसरे साइड में यहाँ पर इंच, इंच दिए जाते हैं। दूसरे साइड पे क्या दिया जाता है, किसके साइन होते हैं बेटा, दूसरे साइड पे यहाँ पर इंचेस के साइन होते हैं। देखो ये देखिए, है ना। और इसका यूज़ हम क्यों करते हैं, लाइन सेगमेंट, कोई लाइन सेगमेंट बनाने के लिए, उसकी लेंथ नापने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है कंपास। देखो ये भी आपने ज़रूर देखा होगा। इसके देखो एक तरफ क्या है, ये एकदम पॉइंटेड एरिया और एक तरफ यहाँ हम पेंसिल को यहाँ लगाते हैं। तो आइए देखिए क्या लिखा है, the compass has two end. यहाँ पे इसके टू एंड दिखाई दे रहे हैं, one end pointed, one end क्या है, पॉइंटेड है। On the other end a pencil is placed in it. यहाँ पे क्या लगाई जाती है, पेंसिल लगाई जाती है। The compass is use to draw arc and circle. तो कंपास का यूज़ किस लिए किया जाता है, सर्कल बनाने के लिए क्या किया जाता है। देखो यहाँ पे जो ये मिड पॉइंट है यहाँ लगा दिया जाता है और इसकी एक उसको थोड़ा सा ओपन कर लिया जाता है। उसके बाद पेंसिल को इस तरह ड्रॉ कर दिया जाता है। तो इस तरह क्या बन जाता है, एक सर्कल बनाया जाता है और आर्क लगाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे कोई लाइन है तो यहाँ पे हमने ये नुकीला पार्ट लग दिया इसका पॉइंटेड, और इस तरह से यहाँ से और यहाँ से इस तरह से हम आर्क लगाते हैं। ठीक है स्टूडेंट, आइए नेक्स्ट देखते हैं क्या दिया गया बेटा नेक्स्ट में। डिवाइडर। नेक्स्ट क्या है, डिवाइडर। देखो हमने यहाँ पे कंपास और डिवाइडर में क्या फ़र्क है, यहाँ पे पेंसिल लगाई जाती है बट यहाँ पे कोई पेंसिल नहीं दिखाई जाती। यहाँ दोनों पॉइंट क्या है, एंड पॉइंटेड एंड है। The divider has two pointed end. यहाँ पे क्या है, दोनों ही एंड क्या है, two pointed end. It is use to compare length. इसका यूज़ किस लिए किया जाता है, कोई लेंथ होती है उसको कंपेरिजन के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ये है डिवाइडर। नेक्स्ट देखते हैं क्या दिया गया बेटा, सेट स्क्वायर। देखो ये क्या है, set square. These are two triangle device used to draw perpendicular line and parallel lines. Perpendicular lines इस तरह की लाइन को मेजर करने के लिए या पैरेलल लाइन को मेजर करने के इसका यूज किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, डी। इसे हम कॉमन लैंग्वेज में क्या कहते हैं, डी या प्रोटेक्टर। इसको क्या कहा जाता है, प्रोटेक्टर। देखिए इस तरह से इसकी शेप होती है। It is a semi circular device on which part from 0 to 180 are marked. यहाँ पे देखो ध्यान से देखते हैं, हम समझते हैं कि क्या है। देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक सेकेंड, ये देखो जीरो डिग्री से स्टार्ट होती है और इस तरह बढ़ती बढ़ती यहाँ पे क्या आ जाता है वन एट्टी। इसका यूज़ हम क्यों करते हैं? It is use to measure and draw the angle. Angle को मेजर करने के लिए, ड्रॉ करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। अगर आपसे कहा जाए कि 90 डिग्री एंगल बनाइए तो आप डी का यूज़ करके ये देखो ये रहा 90 डिग्री, इस तरह से ये लाइन बना देंगे तो ये क्या हो जाएगा 90 डिग्री का एंगल। ठीक है, तो प्रोटेक्टर का यूज़ क्यों किया जाता है? एंगल को ड्रॉ करने के लिए और मेजर करने के लिए। आइए अब हम क्वेश्चन करते हैं, क्या क्वेश्चन दिए गए हैं बेटा आज की वर्कशीट में, आइए देखते हैं। Let us do, let's find together how many geometrical tools and shape have been used in this figure. इस फिगर में कितने टूल्स और कितनी शेप यूज़ की गई है उसके बारे में हमें करना है। तो आइए पहले हम देखते हैं टूल्स के बारे में कि कौन-कौन सी टूल यहाँ पर यूज़ की गई है। तो सबसे पहले देखिए ये क्या है बेटा, ये क्या हो जाएगा रूलर, यहाँ पे रूलर यूज़ किया गया है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या हो जाएगा बताइए, देखो ये क्या हो जाएगा प्रोटेक्टर, ये क्या हो जाएगा प्रोटेक्टर, ये क्या हो जाएगा डिवाइडर। ठीक है, नेक्स्ट ये देखो ये दोनों क्या हो जाएंगे सेट स्क्वायर। तो कितना टूल यहाँ पे यूज की गई, फोर टूल्स यहाँ पर यूज की गई है। तो आइए करते हैं फर्स्ट आंसर बेटा। देखिए हमें कुछ नहीं करना, बस टूल्स के नेम यहाँ पर लिख देने हैं। तो आइए करते हैं बेटा आंसर हम। ठीक है, देखिए फर्स्ट में क्या लिख देंगे आप, रूलर यूज किया गया था, एक सेकेंड, तो आप यहाँ पर लिख देंगे रूलर। ठीक है, नेक्स्ट क्या यूज किया गया था, सेट स्क्वायर लिख देंगे हम, ये हो गया सेट स्क्वायर। उसके बाद क्या यूज किया गया था, प्रोटेक्टर, प्रोटेक्टर यूज किया गया। और क्या यूज किया गया है बेटा इसके अंदर, डिवाइडर यूज किया गया है। तो अभी हम फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ही कर रहे हैं बेटा। ठीक है, तो ये हो गया डिवाइडर, रूलर यूज किया गया, सेट स्क्वायर यूज किया गया, प्रोटेक्टर यूज किया गया और डिवाइडर यूज किया गया। आइए अब हम शेप देखते हैं कि कौन कौन सी शेप है यहाँ पर। आइए देखते हैं बेटा, देखो कौन कौन सी शेप दिखाई दे रही है आपको यहाँ पर। तो सबसे पहले देखो आपको कौन सी शेप दिखाई दे रही है, रेक्टेंगल, ये देखो ये रहा रेक्टेंगल। ठीक है, उसके बाद आपको सर्कल, ये देखो सर्कल दिखाई दे रहे हैं, है ना, ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, उसके अलावा आपको क्वाड्रिलेटरल दिखाई दे रहा है यहाँ पे ना। तो इस तरह से यहाँ पे जो शेप दिखाई दे रही है उसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। ये देखो ये रहा रेक्टेंगल ना, तो आइए करते हैं इसका आंसर यहीं का लिखते हैं। तो फर्स्ट कौन सा है, रेक्टेंगल। उसके अलावा हमें सर्कल दिखाई दे रहा है यहाँ पे, हम सर्कल लिख देते हैं। नेक्स्ट हमारे देख, हमें दिखाई दे रहा है ट्रायंगल, तो हम यहाँ ट्रायंगल लिख देते हैं, और क्वाड्रिलेटरल। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरह से आपको नेमिंग लिखनी है यहाँ पे, यहाँ शेप के आगे आप ये लिख दीजिएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.